हेलो दोस्तों, नमस्कार। फ्री Stock Market Classes इस चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फर्स्ट टाइम विजिट किया है जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में ही बेल आइकन को भी हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइमली मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों आप सभी लोगों को बताइए, हमारा एक और चैनल है smkc करके, ठीक है। एंड वहाँ पे मैं बहुत सारे वीडियोस अपलोड करते रहता हूँ, आपको सिखाने की कोशिश करते रहता हूँ। एंड share market से रिलेटेड अगर मैं बात करूँ तो बहुत सारे लोगों को मतलब एक डाउट हमेशा रहता है, जो कि कमेंट सेक्शन में वो पूछते रहते हैं कि सर आपको share market से रिलेटेड कुछ खबरें होती है वो पहले कैसे मिल जाती है, मतलब हम लोग देखते हैं कि वो बाद में खबरें सच भी साबित होते हुए देखने को मिल रही है, तो वो कैसे, मतलब उसके पीछे का राज क्या है। तो वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को इस वीडियो में ओपनली यहाँ पे बताने वाला हूँ। सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को क्लियर समझना होगा कि दो टाइप की खबरें हम लोग को देखने को मिल जाती है। एक खबरें ऐसी होती है दोस्तों जो कि अनप्रेडिक्टेबल होती है, जिनका अंदाज़ा आप नहीं बांध सकते, ठीक है, मतलब नेक्स्ट सेकंड में क्या होगा आप नहीं बता सकते। बट कुछ खबरें ऐसी होती है दोस्तों जहाँ पे आप अंदाज़ा बांध सकते हो, प्रेडिक्टेबल खबरें होती है, ठीक है। तो ये अलग-अलग दो टाइप की खबरें होती है, पहले इनके बारे में अच्छी तरीके से जानने की कोशिश कीजिए। मतलब चलिए स्टार्ट करते हैं पहला वाला टाइप कि अनप्रेडिक्टेबल खबरों के बारे में यहाँ पे जानने की कोशिश करते हैं। अभी अनप्रेडिक्टेबल मतलब क्या, हिंदी में हम क्या समझे, यस, ऐसी खबरें जिसका आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। एंड दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर कोई ये बोल दे कि ये वाली जो खबर है जो कि अनप्रेडिक्टेबल है, इससे रिलेटेड मुझे पहले से ही पता है, तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि उनके लिए बहुत ही बुरी खबर हो सकती है, क्योंकि उनको फ्री का खाना पीना मिल सकता है। मतलब यस, वो अरेस्ट हो सकते हैं, वो जेल जा सकते हैं, क्योंकि ये चीज़ें टोटली इलीगल है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं पता है दोस्तों, इनसाइडर ट्रेडिंग। यस दोस्तों, इनसाइडर ट्रेडिंग तो आप लोगों ने सुना ही होगा, ठीक है। इनसाइडर ट्रेडिंग मतलब क्या कि कंपनी के अंदर के कुछ ऐसे प्राइस सेंसिटिव इंफॉर्मेशन, मैंने शब्द का इस्तेमाल किया है दोस्तों, कौन सा, प्राइस सेंसिटिव इंफॉर्मेशन। ऐसा नहीं कि कुछ भी टाइम पास वाला खबर, ठीक है, ऐसी खबर कंपनी के अंदर की जो कि कंपनी के share प्राइस को ज़बरदस्त हिला के रख दे, किसी भी वे में, ऊपर भी लेके जा सकती है या फिर नीचे लेके जा सकती है। एंड इस खबर के चलते अगर आप उसको पहले से ही पकड़ लो और अपनी पोजीशन बना के उस खबर के चलते पैसे कमा लो, तो दोस्तों इसको इलीगल बोला जाता है, ठीक है। तो क्या है ये insider trading. And insider trading की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, तो जैसे मैंने कहा कि आपको जेल हो सकती है क्योंकि ये टोटली इलीगल यहाँ पे होता है। सो दोस्तों अगर मैं कुछ आप लोगों को एग्जांपल बता दूं, ठीक है, इसी चीज़ के बारे में, मतलब किस संदर्भ में ये बात हम लोग को देखने को मिल रही है, तो हाल ही में हम लोगों ने देखा था कि ट्रक से रिलेटेड जो ट्रक ड्राइवर्स होते हैं उनका केबिन आपको पता ही है कि कोई एसी नहीं होता है, ठीक है। तो अभी हाल ही में हम लोगों ने क्या देखा था कि नितिन गडकरी जी ने क्या बोल दिया कि जो ट्रक का केबिन भी रहता है, ड्राइवर का केबिन, ठीक है, उसमें हम लोगों को कंपलसरी एसी फिट होते हुए देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और जैसी ये खबर सामने आ गई, क्या हो गया, जो एसी से रिलेटेड काम करने वाली कंपनियाँ हैं, खास करके जो पैसेंजर व्हीकल में एसी लगाती है और जिनका ट्रक के साथ भी अच्छा खासा दूसरे इसमें business चलता है, उनके स्टॉक्स में ज़बरदस्त तेज़ी आ गई, जो जिसमें से एक स्टॉक था सुब्रोस। ठीक है, कोई रिकमेंडेशन नहीं, एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ, जो कि पाँच दिन में आप देख सकते हो थर्टी परसेंट भाग गया। तो जैसे ही मैंने इस खबर को कवर किया, कौन सा, यही ट्रक वाली खबर को कवर किया, तो बहुत सारे लोग यहाँ पे कमेंट सेक्शन में गुस्सा हो गए, सर क्या फ़ायदा, बताओ इस चीज़ का क्या फ़ायदा, ये ऑलरेडी खबर आ चुकी है, स्टॉक भाग चुके हैं, अब बता के क्या फ़ायदा। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो खबर है दोस्तों ये टाइप वन में आती है। टाइप वन मतलब जो अभी मैं आपके साथ बात कर रहा हूँ, अनप्रेडिक्टेबल है ये। क्या आप अंदाज़ा लगा सकते थे कि इस प्रकार की खबर कभी सामने आ सकती है करके? नहीं लगा सकते। जैसे कि मान लीजिए कि नेक्स्ट दिन, ठीक है, कि ऐसी खबर सामने आ जाए कि नितिन गडकरी जी बोल दे फॉर एग्जाम्पल के लिए कि आज से जितने भी ट्रक चलते हैं वो सब के सब दस पहियों के ऊपर चलेंगे, दस पंद्रह पहिए एक्स्ट्रा और उनमें चक्के लगाने पड़ेंगे, टायर्स लगाने पड़ेंगे। अगर ऐसा हुआ तो जितने भी टायर वाली कंपनी है रॉकेट की तरह भागेगी कि नहीं? बट क्या आप ऐसी खबरों को प्रेडिक्ट कर सकते हो? नहीं। इनको बोलते हैं दोस्तों अनप्रेडिक्टेबल खबरें। एंड अनप्रेडिक्टेबल खबरें दोस्तों इनको हम लोग पहले से नहीं जान सकते, इसीलिए इनको ट्रैक करने जाना, इनके बारे में मालूम करना दोस्तों ये नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल होता है। पर सर देखा गया तो सच बताओ कि ये इनसाइडर ट्रेडिंग वाला मामला मार्केट में तो चलता ही होगा ना किधर ना किधर। देखिए चलने के लिए तो चलता रहता है दोस्तों, बट नॉर्मल इसमें अगर हम लोग बात करें दोस्तों ये टोटली इलीगल होता है। जैसे कि सिग्नल, सिग्नल फॉलो तो करना होता है ना रोड की अगर हम लोग बात करें, अभी कितने सारे लोग तोड़ देते सिग्नल, गलत तो गलत ही है। तो ये वाला जो फर्स्ट टाइप था दोस्तों, जो कि बहुत सारे लोग चाहते हैं मेरे साइड से कि सर आप पहले ही बता के रख लो मुझे कि ऐसे ऐसी खबर आने वाली है, मतलब मैं जाके पोजीशन बना दूंगा और दो दिन के बाद वो खबर पब्लिश होगी तो वो स्टॉक चालीस पचास परसेंट भागेगा और मैं मस्त मोटा पैसा छापूंगा। कि सुनने के लिए कितना मस्त लगता है ना, बट हकीकत में ऐसी चीज़ें नहीं होती है। और मैं आपको एक रूल भी बता दूँ दोस्तों कि जैसे कि मान लीजिए कोई एक कंपनी रहती है, ठीक है, जब भी कंपनी इस प्रकार की कोई बड़ी अनाउंसमेंट, मतलब कोई बैठक रहती है कंपनी की, कंपनी के अंदर कुछ बहुत बड़ा बदलाव होना होता है कि मान लीजिए अगर कोई कंपनी है, वो उनको पता है कि भाई आने वाले समय में हम बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्ट साइन करने वाले हैं, जैसे कि पाँच सौ करोड़ का, ठीक है, अब बताओ इतना बड़ा कॉन्ट्रैक्ट साइन करेंगे तो share प्राइस भागेगा ही भागेगा। तो कंपनी के अंदर जितने भी लोग हैं जिनको इस खबर के बारे में पता है, क्या कर सकते हैं, वो share खरीद के बैठ सकते हैं कि नहीं? तो दोस्तों कंपनी का एक रूल भी है कि इस प्रकार की जब भी खबरें होनी होती है, बोर्ड मीटिंग होनी होती है, तो कंपनी के अंदर के जितने भी लोग हैं जो कि उस मीटिंग में अवेलेबल रहेंगे, प्रेजेंट रहेंगे, एंड उनके जितने भी रिश्तेदार हैं, रिलेटेड पार्टीज़ है, उनके लिए ट्रेडिंग विंडो क्लोज की जाती है इसी चीज़ के लिए, ताकि वो इनसाइडर ट्रेडिंग का शिकार ना बन सके, प्राइस सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन का फ़ायदा ना उठा सके करके। तो इसीलिए दोस्तों ये वाला जो फर्स्ट टाइप था कि अनप्रेडिक्टेबल वाली खबरें सर पहले ही बता दो, तो ये पॉसिबल नहीं है। मैं ऑनेस्ट वे से आप लोगों को बताना चाहूँगा, कोई आपको झूठे सपने दिखाना नहीं चाहूँगा।
ठीक है, ये तो हो गया पार्ट नंबर वन। Then चलिए जंप कर लेते पार्ट नंबर टू के ऊपर। ये वाली खबर, ये वाली कौन सी खबर? तो जैसे मैंने आपको कहा कि कुछ खबरें ऐसी होती है दोस्तों जो कि प्रेडिक्टेबल होती है, जिसका एक आप अंदाज़ा बांध सकते हो कि हाँ शायद से ऐसा हो सकता है करके, ठीक है। उसमें हम लोग बातचीत ज़रूर करेंगे। अभी कौन सी वो चीज़ें, तो चलिए उसके ऊपर ज़रूर आते हैं, बट उससे पहले ज़रूर कहना चाहूँगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो ज़रूर लाइक कर देना, आपके लाइक के कारण मेरा मोटिवेशन यहाँ पे बढ़ जाता है। तो ठीक है, सो दोस्तों इन्हीं को बोला जाता है दोस्तों प्रेडिक्टेबल खबरें। प्रेडिक्टेबल खबरें मतलब आप बोल सकते हो कि ऐसा पहले हुआ है, मतलब देखा गया कोई एबीसीडी कंपनी उसके साथ ऐसा हुआ था, अभी एक्सवाईजेड कंपनी उसी के राह पे देखने को मिले तो शायद से उसके साथ भी ये हो सकता है। तो हम लोग एक अंदाज़ा बांध सकते हैं वहाँ पे। एंड ऐसी खबरें दोस्तों आप मतलब क्या कर सकते हो, वहाँ पे आप चाहो तो इन चीज़ों को ट्राई कर सकते हो। एंड इसमें भी अलग-अलग प्रकार है दोस्तों, टाइप्स है, मतलब चार पांच टाइप्स है। जैसे कि अगर मैं एक टाइप आपके सामने रख दूँ, एक कानूनी टाइप है। कानूनी टाइप मतलब क्या, देखिए जैसे कि अभी मैंने आप लोगों को एक एग्जांपल बताया कि मान लीजिए रेड सिग्नल वाला रूल, ठीक है, अगर आप ट्रैफिक रूल की अगर हम लोग बात करें, ये भी तो एक कानून ही है। अ, अगर आप रास्ते के ऊपर गाड़ी चलाते हो तो ये आपको कानून का पालन करना पड़ेगा। तो मान लीजिए अगर कोई गाड़ी ऐसी चल रही है, चल रही है, तो मैं बोल दूंगा कि देखिए अब ये गाड़ी जाके रुक जाएगी, क्यों? क्योंकि रेड सिग्नल है। तो ऐसे ही दोस्तों मतलब हम लोगों को पता होता है कि ये, ये कुछ कानून है ना, ये कैसे रोड के कानून हो गए कि रेड सिग्नल लगेगा तो सभी गाड़ियाँ रुकेगी, ग्रीन सिग्नल लगेगा तो चलना स्टार्ट करेगी। तो दोस्तों ऐसे ही कुछ कानून भी कंपनीज जब आप बनाते हो, ठीक है, कंपनी आप चलाते हो, तो हम लोगों को बेसिक कानून देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि चलो कुछ एग्जाम्पल मैं आप लोगों के सामने अभी रखना चाहूँगा, कौन सा एग्जाम्पल ठीक रहेगा, तो दोस्तों ओ एफ एस आप सभी लोगों को पता ही है, ऑफर फॉर सेल, ठीक है। अभी ओ एफ एस का कानून तो आप सभी लोगों को पता ही है, एंड अगर नहीं पता है तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर कोई भी कंपनी अगर यहाँ पे share market में लिस्ट हो जाती है, ठीक है, एंड वहाँ के अगर उनके प्रमोटर की होल्डिंग अगर 75% से ज़्यादा है, ठीक है, तो उनको तीन साल का टाइम दिया जाता है। कितना? तीन साल का टाइम कि उनको अपनी जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो पचहत्तर परसेंट तक लानी है। मतलब पब्लिक के लिए पच्चीस परसेंट रखना पड़ेगा, आप पचहत्तर परसेंट रख सकते हो। तीन साल का टाइम यहाँ पे दिया जाता है। ये बेसिक रूल है दोस्तों ओ एफ एस का। एंड इसी से रिलेटेड मैं आपको बहुत बार बताता हूँ, अरे ये कंपनी देखिए इसका तीन साल का टाइमिंग दिया गया है, दो साल कंप्लीट हो गए, अभी एक साल के अंदर अंदर देखिए इसका ओ एफ एस आ सकता है। तो ये मुझे कैसे पता? क्योंकि ये कानून हमें पता था, ठीक है। बहुत सारे लोगों को ये कानून के बारे में पहले नहीं पता था, अभी जिन जिन को ये पता चल चुका है अभी ये ईजी उनके लिए यहाँ पे हो चुका है। जैसे हम मैं बोल देता हूँ कि एक साल के अंदर होगा, अभी ढाई साल हो गए, मतलब तीन साल होते, अभी सिर्फ आधा साल ही बाकी है, छः महीने के अंदर अंदर ओ एफ एस तो पक्का आएगा। तो इसलिए इस प्रकार की कुछ चीज़ें हम लोग प्रेडिक्ट कर सकते हैं। इसलिए हाल ही में हम लोगों ने देखा था कि एच एल का स्टॉक, बहुत सारे लोगों ने बोला था कि सर आपको कैसे पता चला कि यहाँ पे ओ एफ एस आ सकता है करके। तो एच एल की जो शुरुआत है आप देख सकते हो ट्वेंटी ट्वेंटी में ही हम लोग को देखने को मिली थी, जून ट्वेंटी ट्वेंटी, एंड उसके बाद twenty one, twenty two, 23, तो 23 के पहले पहले क्या हो जाएगा, 75 के नीचे प्रमोटर की होल्डिंग लाना कंपलसरी है। तो ओ एफ एस आज नहीं तो कल नहीं तो परसों नहीं तो नरसों आन-, आना तो आना ही पड़ेगा। एंड देखिए आ गया कि नहीं, ओ एफ एस आ गया। अभी देखिए प्रमोटर होल्डिंग नीचे हुई कि नहीं, 75 के नीचे। तो इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, इसमें कोई मैजिक नहीं है, इसमें कोई ये बात नहीं कि बाप रे बाप आपके पास क्या ज़बरदस्त सोर्स है, कुछ भी नहीं है। बच्चों वाला खेल है दोस्तों कि 3 साल के अंदर ये आपको रूल को फॉलो यहाँ पे करना पड़ेगा। तो ऐसे बहुत सारे अलग-अलग चीज़ें दोस्तों share market में ओपनली अवेलेबल होती है जो कि बाकी सारी कंपनीज के ऊपर लागू होती है। ऐसे news का आप क्या कर सकते हो, थोड़ा बहुत फ़ायदा यहाँ पे उठा सकते हो। Then अगर देखा गया दोस्तों तो कुछ चीज़ें हम लोग देखते कि अरे सर आपने पहले कैसे बता दिया कि ये कंपनी बोनस दे सकती है करके, बजाज फिनसर्व में आपने कैसे बता दिया कि इस प्रकार का बोनस स्प्लिट हो सकता है करके, ठीक है। या फिर एच एल की बात करें तो वहाँ पे भी आप बात कर रहे थे कि कभी भी बोनस स्प्लिट हो सकता है करके, तो ये पहले कैसे पता कर लेते हो, इसके पीछे भी लॉजिक है। देखिए बोनस कौन सी कंपनी दे सकती है, दो उसके पीछे का रीज़न है। एक ऐसी कंपनी जिसका share प्राइस बिल्कुल टॉप लेवल पे जा चुका है, हालांकि ऐसी कोई कंपलसरी बात नहीं, नीचे भी होगा तो भी दे सकते हैं, बट फ़ायदा क्या, ज़्यादा पार्टिसिपेशन होगा ही नहीं, share को कोई फ़ायदा मिलेगा ही नहीं, तो कोई उसका मतलब फ़ायदा ही नहीं। तो यूजुअली क्या होता है, यस, जो share एकदम ऊपर चला जाता है, मान लीजिए 100 का share था, आज पहुंच गया सीधा 5000 पे, तो बहुत महंगा हो गया ना, तो रिटेल इन्वेस्टर का पार्टिसिपेशन कम हो जाता है, तो ऐसे कंपनी में बोनस के चांसेस बढ़ जाते हैं, राइट। ये एक रीज़न रहता है। एंड सेकेंड रीज़न की अगर हम लोग बात करें तो हमेशा मैं आपको सिखाता हूँ, क्या सिखाता हूँ, बैलेंस शीट चेक करो। जिस कंपनी के रिजर्व्स एंड सरप्लस बहुत स्ट्रांग होते हैं वहाँ पे हम लोग को बोनस देखने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये पॉसिबिलिटी का खेल है। जैसे मैंने शुरुआत में क्या बोला कि ये प्रेडिक्शन यहाँ पे हम लोग कर सकते हैं करके, तो इसलिए हम लोग को पहले एक अंदाज़ा लगता है कि हाँ इस प्रकार की खबरें आ सकती है करके, कोई गारंटी नहीं है बट आ सकती है करके। तो इसीलिए ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को पहले से यहाँ पे एक थोड़ा बहुत अंदाज़ा दे देता हूँ। Then दोस्तों आ जाते हैं एकदम आखिरी पॉइंट के ऊपर, जिससे रिलेटेड बहुत सारे लोग रुके होंगे। तो चलिए सर, ये तो सारी चीज़ें बच्चों वाली थी, आपने, आप हमारे, मतलब हम आपके साथ बहुत समय से जुड़े हुए हैं, ये ओ एफ एस की बातें करें, ये बोनस स्प्लिट की बातें करें, बाय बैक की बात करें, चलो हम लोगों को ये तो इस समझ में आ जाता है। बट सच बताऊँ, ये कैसे पता कि कोई कंपनी यहाँ पे मेगा ऑर्डर लेके आने वाली है, 500 करोड़, 200 करोड़, और उसके बाद वो stock भागना लग जाता है, ये बात हमसे मत छुपाना। तो दोस्तों इसके पीछे का भी रीज़न एकदम लॉजिकल है, जो कि मैं इसके पहले भी आपको बोल चुका हूँ। और इसके लिए भी मैं आपको क्या देना पड़ चाहूँगा, एक एग्जाम्पल देना चाहूँगा। कौन सा एग्जाम्पल? एज यूजुअल हमारा सबसे फेवरेट खेल एज ए इंडियन कौन सा होता है, क्रिकेट ही होता है। तो क्रिकेट में दोस्तों अगर आपको अंदाज़ा लगाना है, बेट लगाना है एक चॉकलेट का, एक रुपये के एक चॉकलेट का, ठीक है, तो कि बताओ कि आने वाले समय में, ठीक है, कोई भी खेले, one day, test, T twenty, whatever, hundred century कौन सा प्लेयर यहाँ पे मारेगा करके। तो ऑब्वियसली अगर मुझे बेट लगाना है तो मैं विराट कोहली के ऊपर ही ज़्यादा लगाऊंगा। क्यों? पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड ऐसा ही रहा कि विराट कोहली की अगर परफॉर्मेंस की बात करें, एवरेज की बात करें, तो मतलब देखा गया तो एक आध बार सेंचुरी उनकी यहाँ पे आ ही जाती है करके, ठीक है। अभी ज़रूरी नहीं है कि विराट कोहली नेक्स्ट मैच में हंड्रेड लगाए, हो सकता है चार पाँच रन ही बनाए, हो सकता है उसके नेक्स्ट मैच में दस बीस रन ही बनाए, हो सकता है उसके नेक्स्ट मैच में साठ सत्तर बनाए, हो सकता है कि जीरो पे भी आउट हो जाए, बट कभी ना कभी तो जाके वो सेंचुरी लगा देंगे। फिर आप क्या बोलेंगे, अरे सर आपका प्रेडिक्शन सही गया। तो ऐसा नहीं है दोस्तों, हमने क्या किया कि अच्छे प्लेयर को हम लोगों ने पकड़ा, और जब आप अच्छे प्लेयर को पकड़ते हो और उससे सही एक्सपेक्टेशन बांधते हो तो आपके सही जाने के चांसेस सही होते हैं। मतलब अगर आपको यहाँ पे सेंचुरी के लिए अगर कोई प्लेयर पकड़ना था, आपने विराट कोहली पकड़ा, सही है, रोहित शर्मा पकड़ा तो चलिए वो भी सही है, ऐसे और सब बहुत सारे प्लेयर है वो भी सही है। बट अगर आप जसप्रीत बुमराह पकड़ लेते हो, क्या वो सही रहेगा? बिल्कुल भी नहीं, आप इंतज़ार करते बैठोगे, वो बॉलर है, अच्छा ग्रेट बॉलर है। तो दोस्तों ऐसी ही अगर हम लोग share market की भी अगर हम लोग बात करें दोस्तों, तो हम लोग क्या गलती करते हैं? यस, हम लोग जाते हैं दोस्तों ख़राब कंपनीज में, बहुत सारे लोग तो पेनी स्टॉक्स में ही चले जाते हैं और फिर इंतज़ार करते हैं कि कुछ तो अच्छी खबर आ जाए करके। तो इसीलिए दोस्तों वो खबर कभी आती ही नहीं है। एंड मैं जो आप लोगों को स्टॉक सिखाने के लिए देता हूँ वो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर्स होते हैं। एंड बिलीव मी दोस्तों, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर्स हमेशा एक्सपांशन, अपने कर्जे को कम करने की ओर फोकस रखते हैं, अपने ग्रोथ के ऊपर फोकस रखते हैं, मार्जिन्स को इंप्रूव करने के ऊपर फोकस रखते हैं, कैपेक्स के ऊपर फोकस रखते हैं, बड़े-बड़े ऑर्डर्स के ऊपर फोकस रखते हैं, डील्स के ऊपर, एग्रीमेंट के ऊपर, पार्टनरशिप्स के ऊपर फोकस रखते हैं। तो आज नहीं तो कल अगर आप अच्छे कंपनी में जाओगे, मान लीजिए कोई X Y Z fundamentally strong share है, उसमें आप जाओगे तो आज नहीं तो कल अच्छी खबर आएगी तो स्टॉक भागेगा ही भागेगा, एज सिंपल एज that. फिर वो थोड़ा सा करेक्शन होकर थोड़ा सा कंसोलिडेट करे, फिर अच्छी खबर आएगी, फिर वो भागेगा। यही तो होता है दोस्तों। तो हमें क्या करना होता है, हमें अच्छे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी को पकड़ना होता है, that's it. उसके बाद इस प्रकार की खबरें ऑटोमेटिकली आएगी। विराट कोहली को चूज करोगे ना, आज नहीं तो कल वो सेंचुरी, हाफ सेंचुरी मारता रहेगा, ठीक है। बट अगर आप जाओगे ही पेनी स्टॉक्स में, खराब स्टॉक्स में, तो अल्टीमेटली वहाँ पे कुछ हाथ में लगने वाला ही नहीं, फिर आपको इंतजार ही करना पड़ेगा। तो ये सबसे मेन चीज़ होती है कि पहले से ही खबर आप कैसे कि अच्छे कंपनी में जाओ, देख लेना आने वाले समय में ऑर्डर आएगी, कैपेक्स करेंगे करके हज़ार करोड़ का, पाँच हज़ार करोड़ का स्टॉक रॉकेट बनेगा, अलग अलग एग्रीमेंट करेंगे, ये उसके पीछे का रीज़न होता है। प्लस उसी के साथ साथ थोड़ा सा हम लोगों ने आजू बाजू चेक करना होता है, कौन सा कि पॉलिसी जो करंट सरकार चल रही है उनकी पॉलिसी, उनकी रणनीतियाँ देखनी होती है। इसी से रिलेटेड हाल ही में मैंने वीडियो बनाया था कि आने वाले समय में मैंने आप लोगों को एक डेढ़ साल पहले ही बता के रखा था कि railway stocks and defence stocks, पहले तो डिफेंस की कोई बात भी नहीं करता था क्योंकि वो सरकारी सेक्टर है, एंड देखा गया तो सरकारी सेक्टर तो है ठीक है, बट उसमें कोई जोश भी नहीं था। बट जैसे ही सरकार की पॉलिसियां बदल गई, आज देख लेना डिफेंस सेक्टर दे दनादन परफॉर्मेंस देखिए सारे स्टॉक्स का, कोई 300%, कोई 400%, कोई 500% भागते ही जा रहा है। क्यों भाग रहा है? हम लोगों ने कैसे इसको प्रेडिक्ट किया? क्यों? क्योंकि सरकार की पॉलिसी हम लोगों को पता चल गई। तो ये अलर्टनेस बहुत इंपॉर्टेंट है share market में। कोई आके आपको कान में ऐसे बताएगा नहीं कि ये share भागने वाला है, पैसा लगा दे, कुछ नहीं होता है ऐसा, ये सब बकवास होता है। जितना सच जानोगे उतना ही मतलब आप अच्छे तरीके से मतलब प्रैक्टिकल रहोगे तो पैसा छापोगे करके। और जैसे ये चीज़ें हम लोग को देखने को मिलेगी, सरकार का नया कानून यहाँ पे बदल गया करके, सरकार की रणनीति बदल गई, सडनली उन्होंने आत्मनिर्भर भारत का नारा दे दिया डिफेंस सेक्टर के बारे में, बड़े-बड़े पैकेजेस अनाउंस होने लग गए, स्टॉक्स देखे कहाँ से कहाँ चलने लग गए। तो ये चीज़ें हमें ट्रैक करनी यहाँ पे आनी चाहिए दोस्तों। और यही हकीकत वाली बात होती है। जो आप सोच रहे हो कि कोई आके बताएगा जड़ी बूटी, कोई वेबसाइट होगी सीक्रेट, ऐसा ऐसा कुछ भी नहीं होता है दोस्तों।
तो ये काम आपको यहाँ पे करना आना चाहिए। तो ऑटोमेटिकली उसके बाद आप पैसा लगा के रखोगे तो आज नहीं तो कल अच्छी खबर आएगी, stock भागेगा, फिर थोड़ा नीचे आएगा, अच्छी खबर है भागेगा, फिर ऐसा भागेगा, तो इसी प्रकार से पैसा बन जाता है दोस्तों। तो यही मेन रीज़न है जो कि मैं आप लोगों को बताने की कोशिश कर रहा था। सो ओवरऑल कंक्लूजन क्या समझा इस वीडियो से कि अगर आपको पहले से ही खबर को पकड़ कर यहाँ पे चलना है तो टाइप वन वाला तो भूल ही जाइए, वो तो इनसाइडर ट्रेडिंग वाला मामला है, वहाँ पे तो आप अंदर ही चले जाओगे एंड वो तो चीज़ें करना इलीगल ही होती है। सेकंड, जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो मैंने आप लोगों को बता दी कि अच्छे कंपनीज को ट्रैक करो, बाकी कॉर्पोरेट्स जो लॉ रहते हैं, कंपनी लॉ रहते हैं, उनको पढ़ने की कोशिश कीजिए, तो वहाँ से आप लोगों को कुछ अंदाज़ा यहाँ पे मिल जाएगा। तो उस हिसाब से आप पहले प्रेडिक्ट करके वहाँ पे स्टॉक्स को पिक करके आगे बढ़ सकते हो, तो आपको छोटा मोटा अच्छा खासा ट्रेडिंग में भी फ़ायदा हो सकता है एंड इन्वेस्टमेंट तो में तो फ़ायदा होता ही रहता है। सो आशा करता हूँ आपको कुछ नई चीज़ें सीखने को मिलेगी, प्रैक्टिकल चीज़ें सीखने को मिलेगी। बहुत सारे लोग वीडियो से नाराज़ इसीलिए हो जाते हैं, उनको लगता है कुछ तो जड़ी बूटी मिल जाएगी, कुछ तो फॉर्मूला मिल जाएगा और कल से मैं दस हज़ार को एक करोड़ बना के छोड़ दूंगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों। प्रैक्टिकल चीज़ें सीखनी है तो इस वीडियो को आप लाइक एंड share चाहो तो कर सकते हो, चैनल को भी सब्सक्राइब करके आप रख सकते हो। एंड demat अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट भी आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे ताकि आप share बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।